बालाघाट में मत गड़ना से पहले डाक मत पेटी खोलने वाले मामले में कॉंग्रेस बालाघाट कलेक्टर को हटाने की मांग कर रही है अब हाजप्रवदेश अर्ध्यक्ष वीडी शर्मा भी इस मामले में कूत पड़े हैं विडी शार्मा ने कहा कि घटना के संग्यान में आने के बाद चुनाव आयोग ने तुरंत उचित कारवाई की है। बाला घाट में डाक मतपत्र चंटिनी का विडियो जैसे ही सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ वैसे ही मध्यपदेश की राजनीती में घमासान मच गया। कि घटना के संग्यान में आने के बाद चुनाव आयोग ने तुरंत लापरवाई बरतने वालों के खिलाव नियम के हिसाब से कारवाई की है। कॉंग्रेस का आरोप है कि विधान सबाच चुनाव में सरकारी करमचारियों को मतदान करने से वंशित किया गया। कॉंग्रेस के इस गंभीर आरोप परवीडी शर्मा ने जवाब देते हुए कहा कि वोट करना सरकारी करमचारियों का अधिकार है। इस अधिकार से उन्हें कोई वंशित नहीं रख सकता। लोकतंतर में ऐसा संभव नहीं है। करवाई हुई होगी तो उसको लेकर कि एलेक्सन कमिसन ने भी संग्यार में लिया है। और जिसके खलाब कारवाई करनी चाहिए। एलेक्सन कमिसन के संग्यार में आकर के वो उसको अपने नजर में लेकर उस पर कारवाई कर रहा है। बोर्ट डालने के लिए उनका अपना अधिकार है उस अधिकार से ने कोई बंचित कर सकता उनना लोक तंत्र में ऐसा कभी संभव है हां किसी करमचारी ने नहीं डाल पाया हो तो वो एक बात हो सकती है लेकिन प्रशासन ने एलेक्शन कमिसन ने जो उचित विवस्थाएं बन आपचारियों को क्यों नहीं होगा तो इसलिए मुझे लगता है कि जिनने नहीं डाल पाया हो अलग बाते अधरवाइक विवस्था है प्रशासन ने बेहतर तरीके से की थी आप देख रहे है दखल नीओ झाल झाल झाल